हुआ है हलो मेरा नाम डॉक्टर धीपक गडगर है मैं मनोविकार तक गया सेक्स रोग तक गया सम्मोहन विशेश अदन्या नशामुक्तित अदन्या एनलपी ट्रेनर और एक कोच हूँ मैं आको बताने माला हूँ पैनिक एटेक्स के बारे में पैनिक एटेक्स और पैनिक डिसॉडर यह पैनिक एटेक्स होता क्या है कुछ कुछ लोगों को अल अधे सदन एकदम अच्छानक से बहुत जबरदस्त बिना कुछ वजर एकदम घबराट आती है कोई एपरेंटली पितनी दढकन चलो जाती जन दढ़ेंव दरड़ करने लगता है、 पिरासना थाए जो जाता है हात कापनी लगते हैं पेट में बोला डयाता है कि पेट में पीश BE हो जायाएंक उनको अनलब यह धरत्यमा बहुत भब फटएगगा एंग उनको इस लगता है कि बह एट्थ्य जाएंगे भाग जाएंगे या किसको पकड लेंगे उनको बैठ जाएंगे और यह जो एटक आता है यह एटक उनको 15 मिनिट से लेके 60 मिनिट में एगंडे तक चलता है और वो एगंडे के बाद में नॉर्मल हो जाएगे उसको लते पैनिक एटक और यह एटक का कारण कुछ नहीं है ऐसा हुआ क्यूं क्या हुआ किसके वज़े से हुआ कुछ नहीं एकदम सडनली उनको एटक आता है और वो उसमें घबर प्रकाट चलो हो जाती है फिर कुछ दिन तक लोग नॉर्मल रहेंगे बिल्कुल नॉर्मल कुछ नहीं होंगा उनको और फिर कब फिर से अटक आजाएंगा मालूम नहीं यह घर में भी आएंगा बाहर आता है घर के बाहर निकलते तो घर में जब सेफ रहते तो उनको पुछ तब भरती हो जाएंगे और वहां इलाज करेंगे फिर कुछ दिन तक नॉर्मल रहेंगे फिर अटक आजाएंगे यह यह जो जाते है तो यह पैनिक अटक बोलते हैं और पैनिक डिसॉर्डर जो है वह ऐसा है कि यह जो तकलिव है यह उनको एक मैने से ज्यादा यह हो रही है मतलब एक मैने से ज्यादा छे मैने तब यह चलू है ऐसे अटक आना बीच-बीच में आना और बीच में नॉर्मल नहीं होना कुछ ना कुछ सिंटम कुछ ना कुछ लक्षन चालू रहना तो उसको बहुते है पैनिक डिसॉर्डर अब यह दोनों का इलाज मतलब अब दोनों इसमें इलाज तो करना जरूरी है जब यह लोगों को मालूम है कि अपने पास में घर में ऐसी वेवस्ता है कि कुछ हो गया तो अपनी जान बच जाएंगी तो उनको अच्छ लगता है घर में या फिर हो जाके भरती हो जाएंगे या उनको ऐसी कोई दवाई य तो जुबान के नीचे यह गोलियां रखो तो अटक निकल जाएगा तो गोलियां रखते और आटक से मुक्ति पास सकते हैं और फिर कुछ दिन तक वो गोलियां रोज की रोज भी लेना ज़रूरी है और रोज दवाई लेते हैं गोली खाते है तो उनको यह सिम्टम तो अपने बास में दवा रखता है और कुछ होता नहीं मत underside जैसा नीन के घौलिया और बीचार से भी वह अच्छ ऑ जाते मेरे और हो यह लूच हूघ है मुझे इतने बताने का है कि यह जो भीमारी है यह विमारे से एपनी quality of life जिवन जीने का दर्जा वो एधी effect होता है उसके उपर असर होता है बुरा तो इसका ईलाज करना जरूर ही है यह दवाइयों से अच्छा हो सकता है सवसंभून सकता है. Meditation से अच्छा हो सकता है. Saiko therapy से अच्छा हो सकता है. अला घला हो उसके इलाज है. और वह इदिया आप experts से लेते हैं, तो इससे जरूर मुक्ती पास सकते हैं. आपके संपर्ख में आने वाले काफी लोगों को यह बिमारी दि होंगी या इस लक्षन होंगे तो यह जरूर उनको शेर करो वीडियो ताकि उनको भी जानकर हो जाएंगे कि यह बिमारी से अच्छे हो सकते हैं और अच्छा जीवन जी सकते हैं थैंक यू बेरे मच्छ यह लोगो